गुरु जी का फुर्मान है कि परमातमा जी का नाम सुनने अर्थार्त उसकी कीर्ती में अपने हिर्दय को लगाने के कारण ही सिध्ध पीर देव तथा नाथ इत्यादी को परमपद की प्राप्ति हुई है नाम सुनने से ही पृत्वी उसको धारन करने वाले ब्रिशभ पोराणिक धरम गरंतों के अनुसार जो धोला बैल इस भू लोक को अपने सींगो पर टिकाई हुए है तथा अकाश के स्थाइत्व की शक्ती का ज्यान प्राप्त हो जाता है नाम सुनने से शालमली, क्रोच, जंबू, पल्क आदी, सब्त दीप, भूभव, सब आदी, चोदह लोक तथा अतल, वितल, सुतल आदी, सातो पतालों की अंतर्यमता प्राप्त होती है नाम सुनने वाले को काल स्पर्ष भी नहीं कर सकता है नानक प्रभू के भक्त में सदेव आनंद का परकाश रहता है परमातमा जी का नाम सुनने से समस्त दुखों वा दुशकर्मों का नाश होता है सुनिये इस्तर ब्रह्मा इंद, सुनिये मुख सलाहन मंद, सुनिये जोग जुगत तन भेद, सुनिये सासत सिमरत वेद, नानक भगता सदा विगास, सुनिये दुख पाप का नास परमातमा जी का नाम सुनने से ही शिव भ्रमा जी तथा इंद्र आदी उत्तम पदवी को प्राप्त कर सके हैं मंदे लोग यानी की बुरे करम करने वाले मनुश्य भी नाम को शरवन करने मातर से परशंसा के लायक हो जाते हैं नाम के साथ जुडने से योग आदी तथा शरीर के विशुद्ध मनी पूरक मुला धार आदी छट चक्र के रहस्य का बोध हो जाता है नाम सुनने से छट शास्तर सांख्य योग नियाई आदी 27 समर्तियों मनु याग वालक्य समर्ति आदी तथा चारों वेदों का ज्यान उपलब्द होता है हे नानक संत जनों के हिर्दय में सदेव आनंद का परकाश रहता है परमातमा का नाम सुनने से समस्त दुखों वा दुश कर्मों का नाश होता है सुनिये संत संतोख ग्यान सुनिये 68 का इसनान सुनिये पड़़पा वहमान सुनिये लागे सहज ध्यान नानक भगता सदा विगास सुनिये दुख पाप का नास नाम सुनने से मनुश्य को सत्य संतोश वा ग्यान जैसे मूल धर्मों की प्राप्ती होती है नाम को सुनने मात्र से समस्त तीर्थों में सरेष्ट 68 तीर्थों के सनान का फल प्राप्त हो जाता है निरंकार के नाम को सुनने के बाद बार बार रसना पर लाने वाले मनुश्य को उसके दर्वार में समान प्राप्त होता है नाम सुनने से पर्मात्माजी में लीनता सरलता से हो जाती है क्योंकि इससे आत्मिक शुद्धी होकर ज्ञान प्राप्त होता है हे नानक प्रभु के भक्तों को सदेव आत्मिक आनंद का परकाश रहता है परमात्मा का नाम सुनने से समस्त दुखों वा दुश कर्मों का नाश होता है सुनिये सराग गुणा के गह सुनिये सेख पीर पाती साह सुनिये अंधे पावेह रह सुनिये हाथ होवे असगाह नानक भगता सदा विगास सुनिये दुख पाप का नास नाम सुनने से गुणों के सागर शिरी हरी जी में लीन हुआ जा सकता है नाम श्रवन के परभाव से ही शेख फीर और बादशाह अपने पद पर शोभ्यमान हैं अज्ञानी मनुश्य प्रभु भक्ती का मार्ग नाम श्रवन करने से ही प्राप्त कर सकते हैं इस भव सागर की अथा गहराई को जान पाना भी नाम श्रवन की शक्ती से संभव हो सकता है ये नानक सद पुरुशों के अंतर में सदेव आनंद का परकाश रहता है परमातमा जी का नाम सुनने से समस्त दुखों वा दुशकर्मों का नाश होता है मन्ने की गत कही न जाई जैको कहे पिछे पचुताई कागद कलम न लिखन हार मन्ने का वह करन विचार ऐसा नाम नरंजन होई जैको मन नह जाने मन कोई उस अकाल पुरुष का नाम सुनने के पस्चात उसे मानने वाले अर्थार्त उसे अपने हर्दे में बसाने वाले मनुश्य की अवस्था कथन नहीं की जा सकती जो भी उसकी अवस्था का वखान करता है तो उसे अंत में पच्छताना पड़ता है क्योंकि यह सब कर लेना सरल नहीं है ऐसी कोई रसना नहीं जो नाम से प्राप्त होने वाले आनंद का रहस्य उदगाटन कर सके ऐसी अवस्था को यदि लिखा भी जाए तो इसके लिए ना कागज है ना कलम और ना ही लिखने वाला कोई जिग्यासु जो वाही गुरु में लिवलीन होने वाले का विचार कर सक परमातमा जी का नाम सर्वस्रेष्ट वा मायातीत है यदि कोई उसे अपने हिर्दय में बसा कर उसका चिंतन करे मन्ने सुर्थ होवे मन बुद्ध मन्ने सगल भन की सुद्ध मन्ने मुह चोटा ना खाई मन्ने जम के साथ न जाई ऐसा नाम नरंजन होई जैको मन्ने जाने म मन कोई परमातमा जी का नाम सुनकर उसका चिंतन करने से मन और बुद्धी में उत्तम प्रिती पैदा हो जाती है चिंतन करने से संपूरन स्रिष्टी का ग्यान बोध होता है चिंतन करने वाला मनुश्य कभी संसारिक कस्टों अथवा पर लोक में यमों के दंड का भोगी नहीं होता चिंतन शील मनुश्य अंतकाल में यमों के साथ नरकों में नहीं जाता बलकि देवगणों के साथ स्वर्ग लोक को जाता है परमातमा जी का नाम बहुत ही स्रेष्ट एवं मायातीत है यदी कोई उसे अपने हिर्दय में लीन करके उसका चिंतन करे मन्नह मार्ग ठाक ना पाई मन्नह पत स्यू परगट जाई मन्नह मंग ना चले पत्थ मन्नह धर्म सेती सनबंध ऐसा नाम निरंजन होई जैको मन्नह जाने मन कोई नरंकार के नाम का चिंतन करने वाले मानव जीव के मार्ग में किसी परकार की कोई बाधा नहीं आती चिंतनशील मनुष्य संसार में शोभा का पात्र होता है ऐसा व्यक्ति दुविधा पूरण मार्ग अथवा संपरदायक्ता को छोड़ धर्म पत पर चलता है चिंतनशील का धर्म कारियों से सुद्रड संबंध होता है परमातमा जी का नाम बहुत ही स्रेष्ट इवं मायातीत है यदि कोई उसे अपने हिर्दे में लीन करके उसका चिंतन करे मन्नह पावय मोख द्वार मन्नह परवारे साधार मन्नह तरे तारे गुर सिख मन्नह नानक भवहन भिख ऐसा नाम निरंजन होई जैको मन्नह जाने मन कोई प्रवु के नाम का चिंतन करने वाले मनुश्य मोख द्वार को प्राप्त कर लेते हैं चिंतन करने वाले अपने समस्त परी जनों को भी उस नाम का आश्रय देते हैं चिंतन शील गुर सिख सवयम तो इस भव सागर को पार करता ही है तथा अन्य संगियों को भी पार करवा देता है चिंतन करने वाला मानव जीव है नानक दर दर का भीकारी नहीं बनता परमातमा जी का नाम बहुत ही स्रेष्ट एवं माय अतीत है यदि कोई उसे अपने हर्द्य में लीन करके उसका चिंतन करे उपरोक्त चार पोडियों में नाम को सुनने के पस्चात उसका चिंतन करने तथा निंद्या सनम की महिमा का वर्नन किया गया है यदि गौर किया जाए तो यह गुरु काल से ही परमपरा चली आ रही है कि पहले गुरु मंत्र कानो द्वारा जिग्यासु के अंतर में परवेश करता है फिर उस अमरित नाम का निरंतर चिंतन जीवाह द्वारा किया जाता है यही नाम फिर हिर्दय में सुमरण का रूप ले लेता है हिर्दय से किये जाने वाले सुमरण से यू परतीत होता है मानो मुह रसना नेत्र तथा शरीर के रोम रोम में वह गुरु विद्यमान है इस चिंतन से ही साधक उत्तम पद भी प्राप्त करता है